जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। साथियों, आज हम ukpsc का एक पेपर है 2021 का, उसको हम यहाँ पर हल करने वाले हैं। आगामी पटवारी कनिष्ठ सहायक में या फिर फॉरेस्ट गार्ड में किस प्रकार के प्रश्न आ सकते हैं, उसके लिए आप इस जो है पूरे पेपर को ज़रूर देखिएगा। बाकी अगर आपको previous ईयर पेपर चाहिए, पटवारी कनिष्ठ सहायक, फॉरेस्ट गार्ड या किसी भी अन्य परीक्षा का, तो आपको हमारी प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। या तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से दिए गए लिंक से आप वहां पर जा सकते हैं, या फिर आप हमारे चैनल में भी उसको देख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। इसमें uttarakhand हम पढ़ेंगे, जिसमें 40 प्रश्न निहित हैं। पहला प्रश्न हो जाएगा, बागेश्वर का बागनाथ मंदिर किन दो नदियों के संगम पर स्थित है? सरयू तथा गोमती इसका क्या हो जाएगा? सही उत्तर हो जाएगा। तो ऑप्शन ए को टिक कर लीजिएगा। बाकी बागनाथ मंदिर कहाँ पर है ये भी पूछा जा सकता है, तो प्रश्न और उत्तर दोनों को आप अच्छे से रीड करें और साथ में याद करते हुए चलें। ब्रिटिश प्रशासन द्वारा राजकीय रक्षालय संस्थान की स्थापना कहाँ करी गई? ये करी गई थी धर्मघर। ऑप्शन कौन सा दिख रहा है आपको? ऑप्शन सी को टिक कर लेंगे। अगला प्रश्न है हमारा, सर जॉर्ज एवरेस्ट ने अपनी वेधशाला कहाँ स्थापित की? तो ये करी थी उन्होंने मसूरी में। ऑप्शन ए टिक कर लेंगे। ब्रिटिश कालीन कुमाऊं में पहला कुष्ठाश्रम कहाँ स्थापित किया गया? ये यहाँ पर प्रश्न में पूछा गया है। इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो हमारा अल्मोड़ा, ऑप्शन सी को टिक कर लेंगे। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला हमारा प्रश्न है, निम्नांकित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? ये पूछा गया है। औली में शीतकालीन खेल होते हैं तो ये सही हो जाएगा। पंचेश्वर में मत्स्य आखेट किया जाता है, ये भी सही है। पिंडारी हिमनद में ट्रैकिंग की जाती है, ये भी सही हो जाएगा। बाकी जो हरसिल है ये कहाँ पर स्थित है? ये है उत्तरकाशी जनपद में स्थित है। वहाँ का ये क्या है? एक पर्यटन स्थल है, तो ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न, uttarakhand में प्रचलित आभूषण धागुला शरीर के किस अंग में धारण किया जाता है? दोस्तों जो धागुला होता है वो मोस्टली चांदी का बना होता है और ये लगभग चूड़ी के आकार का होता है। ये कलाई में ये पहना जाता है। ऑप्शन सी टिक कर लेंगे। निम्नांकित में से कौन सा गुरुद्वारा uttarakhand में स्थित नहीं है? पोंटा साहिब, रीठा साहिब, नानक मत्ता या हेमकुंड साहिब? जो रीठा साहिब, नानक मत्ता और हेमकुंड है ये कहाँ पर स्थित है? uttarakhand में है। बाकी जो हमारा ऑप्शन ए हो जाएगा वो उसका सही उत्तर हो जाएगा। पोंटा साहिब हिमाचल प्रदेश में ये स्थित है, हिमाचल प्रदेश एचपी कर लेंगे। बाकी हिमाचल प्रदेश का सिरमौर जिला है वहाँ पर ये स्थित है, ऑप्शन ए हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी फसलें खरीफ मौसम में नहीं उगाई जाती हैं? तो जौ और सरसों इसका सही उत्तर हो जाएगा, क्योंकि जो जौ और सरसों है वो रबी की फसल है। रबी ज़्यादातर ठंड के मौसम में या शीतकालीन मौसम में ये बोई जाती है। बाकी आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, कुमाऊं के ब्रिटिश कमिश्नरों का कौन सा अनुक्रम सही है? इनके अनुक्रम के हिसाब से हमको उत्तर ढूंढना है। तो पहले कौन थे? ई गार्डनर थे, ठीक है, तो ई गार्डनर थे। ई गार्डनर आपको दिख रहा होगा तो ऑप्शन डी हो जाएगा, क्योंकि ई गार्डनर, ट्रेल, फिर लसिंगटन और बेटेन, ये इसका सही अनुक्रम हो जाएगा। अगला प्रश्न, विप्रलब्ध नायिका चित्र गढ़वाल कलम के किस चित्रकार की कृति है? तो ये है मौलाराम की कृति है, मौलाराम, ऑप्शन बी टिक कर लेंगे। अगला प्रश्न, कुमाऊं में पहला क्षय रोगाश्रम कहाँ खोला गया? इसका सही उत्तर हो जाएगा भवाली में, जो कि कहाँ पर स्थित है? नैनीताल डिस्ट्रिक्ट में भवाली। अगला प्रश्न, कटारमल स्थित मंदिर किस देवता से संबंधित है? तो ये प्रश्न कई बार पूछा गया है अलग-अलग तरीकों से। तो ये सूर्य देवता का मंदिर है और ये अल्मोड़ा में ये स्थित है, ठीक है, अल्मोड़ा। कभी अगर प्रश्न पूछा जाए तो अल्मोड़ा इसका सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति uttarakhand में नहीं पाई जाती है? तो भील uttarakhand में नहीं पाई जाती है, बाकी थारू, बोक्सा, जौनसारी यहाँ पर पाई जाती है। और अगर कभी पूछे कि uttarakhand में जनसंख्या की दृष्टि से सर्वाधिक जनसंख्या किस जनजाति की है, तो वो है थारू की। ज़्यादातर थारू खटीमा, किच्छा, सितारगंज क्षेत्र में ये पाए जाते हैं। निम्नलिखित को सुमेलित कर सही उत्तर दीजिए। तो सौ का क्या हो जाएगा? धारचूला। जौनसारी क्या हो जाएगा? चकराता। रांची हो जाएगा डीडीहाट और थारू हो जाएगा खटीमा। तो इस हिसाब से आप ऑप्शंस देख सकते हैं, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा दो तीन चार एक। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। निम्नांकित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? गिरजाघर दिया गया है और उनका नगर, तो बर्डन मेमोरियल चर्च अल्मोड़ा में है, सेंट जोन्स एंड विल्डरनेस ये नैनीताल में है, ऐसे सी भी सही है, तो ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा क्योंकि ये रानीखेत में स्थित नहीं है। तो इस प्रश्न को देख सकते हैं, इससे कई प्रश्न यहाँ पर बन सकते हैं। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला हमारा प्रश्न है, स्वाधीनता संग्राम के दौरान जेल जाने वाली uttarakhand की प्रथम महिला कौन थी? तो ये थी Bisni Devi Shah, option C tick कर लेंगे। uttarakhand के निम्नांकित वृक्षों में से कौन कम ऊंचाई पर होता है? तो बांज, देवदार जो बुरांस होते हैं वो अधिक ऊंचाई पर पाए जाते हैं, बाकी जो साल है वो कम ऊंचाई पर, जो है होता है। निम्नांकित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? विष्णुप्रयाग, अलकनंदा, बनबसा, ऐसे चीला, गंगा नदी, और टिहरी भागीरथी। तो बनबसा इसका क्या हो जाएगा? सही उत्तर हो जाएगा, क्योंकि बनबसा कहाँ पर है? ये टनकपुर में शारदा नदी के तट पर स्थित है, चंपावत डिस्ट्रिक्ट में। अगला हमारा प्रश्न बनता है, uttarakhand में मैग्नेसाइट की पहली फैक्ट्री कहाँ स्थापित हुई थी? ये हुई थी झिरौली में, ठीक है, झिरौली, ऑप्शन डी टिक कर लेंगे। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? राजाजी जो राष्ट्रीय उद्यान है वो कहाँ पर स्थित है? वो है देहरादून में। कहाँ पर है? देहरादून में। बाकी कार्बेट ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, लेकिन जो राजाजी थे वो उत्तरकाशी गलत हो जाएगा। कहाँ पर ये? देहरादून में है। और कई बार ये प्रश्न पूछा जाता है कि राजाजी राष्ट्रीय उद्यान का नाम राजाजी कैसे पड़ा, तो राजाजी जो है राजगोपालाचारी जी के नाम पर इसको जो है इसका नामकरण या इसका नाम ये रखा गया था। अगला प्रश्न है हमारा, नंदा राजजात का आयोजन कितने वर्षों के अंतराल में होता है? तो ये 12 वर्षों के अंतराल में ये होता है। बाकी राजाजी नेशनल पार्क जो है उद्यान है, ये पूछा जाता है कि कब बना, तो ये बना था उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में, ये भी ध्यान रखिएगा। निम्नांकित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? सतोपंथ अलकनंदा सही हो जाएगा, खतलिंग भिलांगना, पिंडारी पिंडर, ऐसे ही फिर जो है खतलिंग भिलांगना, तो ये तीनों क्या है सही है। बाकी जो पूर्वी रामगंगा है वो कहाँ से निकलती है? वो रामिक ग्लेशियर से निकलती है, तो इसका ध्यान रखिएगा, ऑप्शन डी टिक कर लेंगे। पंचेश्वर बांध का निर्माण किस नदी पर प्रस्तावित है? ये काली नदी पर क्या है प्रस्तावित है, ऑप्शन ए को टिक कर लेंगे। uttarakhand में ब्रिटिश प्रशासन द्वारा निर्मित सबसे पुरानी नहर कौन सी थी? ये थी ऊपरी गंगा नहर, ऊपरी गंगा नहर, ऑप्शन डी को आप यहाँ पर जो है सही कर लेंगे। uttarakhand में सिंचित भूमि को क्या कहा जाता है? तो तलाऊ इसको कहा जाता है, ठीक है, सिंचित भूमि को तलाऊ कहा जाता है। निम्नांकित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? डोडीताल उत्तरकाशी, रूपकुंड चमोली, बाकी श्यामला तड़ागताल अल्मोड़ा, तो ये ए बी और डी सही हो जाएगा। जो श्यामला ताल है वो नैनीताल में स्थित नहीं है। कहाँ पर स्थित है ये? ये स्थित है चंपावत में, ठीक है, तो चंपावत इसका सही उत्तर है। बाकी ऑप्शन सी टिक कर लेंगे। अगला प्रश्न, निम्नांकित स्थानों में से कौन सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित है? कर्णप्रयाग, रुद्रप्रयाग, नंदप्रयाग या विष्णुप्रयाग? इसका सही उत्तर हो जाएगा विष्णुप्रयाग, ऑप्शन डी यहाँ पर क्या कर लेंगे आप, टिक कर लेंगे। बाकी जो ये पंच प्रयागों में से एक और कौन सा प्रयाग है वो है देवप्रयाग, तो ये भी कई बार पूछे जाते हैं, तो देवप्रयाग भी याद रखिएगा।
बाकी अगर बात करें पंच केदारों के बारे में तो पंच केदार में कौन कौन से आते हैं? इसमें जो पहला आता है हमारा वो आता है केदारनाथ, केदारनाथ। अगला है हमारा तुंगनाथ, फिर आता है हमारा रुद्रनाथ, फिर आता है हमारा मदमहेश्वर, फिर आता है हमारा कल्पेश्वर। तो ये पंच केदार भी आप याद रखिएगा, कई बार पूछे जाते हैं। निम्नांकित में से कौन सी दो नदियां आपस में नहीं मिलती हैं, ये यहाँ पर पूछा गया है। काली और सरयू मिलती हैं बिल्कुल, गंगा और नयार ये भी मिलती है, यमुना और टोंस ये भी मिलती है, लेकिन जो कोसी और गगास है ये नदियां नहीं मिलती हैं आपस में, तो ऑप्शन बी को टिक कर लेंगे। निम्नांकित में से कौन सी नदी किस किसी हिमनद से नहीं निकलती है? इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा पश्चिमी रामगंगा। ठीक है, बाकी रामगंगा, पूर्वी, गोरी और भागीरथी कहाँ से निकलती हैं? हिमनद से ये निकलती हैं। अगला हमारा प्रश्न है, uttarakhand के निम्नांकित साहित्यकारों में से किसे ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? इसका सही उत्तर हो जाएगा सुमित्रा नंदन पंत। इनको ज्ञानपीठ मिला है दोस्तों, और किस कृति के लिए? तो चिदम्बरा के लिए इनको ये जो है ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया है। ज्ञानपीठ पुरस्कार साहित्य के क्षेत्र में दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार है। बाकी अगर बात करें सुमित्रा नंदन को कब मिला था, तो 1968 ईस्वी में ये मिला था। अगला प्रश्न है हमारा, भारतीय वन्य जीव संस्थान कहाँ पर स्थित है? ये स्थित है हमारा देहरादून। ठीक है, तो वन्य जीव संस्थान जब भी पूछे तो देहरादून। अगला प्रश्न, छाछरी क्या है? छाछरी क्या है ये यहाँ पर प्रश्न में पूछा गया है, तो एक नृत्य शैली है। ठीक है, नृत्य शैली टिक कर लेंगे। अगला प्रश्न है हमारा, नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना कब हुई? तो 1982 ईस्वी में इसकी स्थापना हुई, इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? ये है चेन्नई में स्थित है। तो दोस्तों ये थे हमारे क्या uttarakhand विविध से संबंधित प्रश्न। कुछ इस प्रकार के प्रश्न यहाँ पर पूछे गए थे ukpsc द्वारा। बाकी इस बार के जो है इम्पोर्टेंट प्रश्नों की सीरीज भी चल रही है, बाकी previous ईयर पेपर भी चल रहे हैं, तो आप उन वीडियोस को जाकर देख सकते हैं। तो जुड़े रहें, धन्यवाद।